Hello everyone, welcome back to DAKSHTA Academy channel. तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम साइंस के उन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे जो आपके गवर्नमेंट एग्जाम्स के नज़रिए से इम्पोर्टेंट है। तो आज से ही हम अपने एग्जाम की प्रिपरेशन शुरू कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि मैक्सिमम 2 महीने के बाद आपकी कोई ना कोई जो गवर्नमेंट एग्जाम्स की जो वैकेंसी है जिसके लिए आप वेट कर रहे हैं वो जल्द ही आपका एग्जाम आ जाएगा। तो आज से ही हम शुरू कर रहे हैं और सबसे पहले हम जो आज देखेंगे, शुरुआत कर रहे हैं वो साइंस सब्जेक्ट से कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप एग्जाम देखें कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम, तो अगर उसमें 100 क्वेश्चन आ रहे हैं तो मान के चलिए कम से कम 15 से 20 या मैक्सिमम अगर 25 तक जो क्वेश्चन आते हैं वो साइंस एरिया से आते हैं। तो उससे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि आखिर जो साइंस में हमें क्या क्या पढ़ना है। अगर आप सब कुछ पढ़ने लग जाएंगे तो आपका जो सिलेबस बहुत वास्ट है, आपको ज्योग्राफी भी पढ़नी है, हिस्ट्री भी पढ़नी है, पॉलिटी भी पढ़नी है, जीके में, और किसी पर्टिकुलर एग्जाम्स के लिए जो स्पेसिफिक पढ़ना पड़ता है वो भी पढ़ना होता है, तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगर हम पूरी साइंस को पढ़ें तो ये इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो सिर्फ सिलेक्टेड टॉपिक्स को हम देखेंगे जो हमारे लिए एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है और हमें पढ़ के ही जाना है। तो शुरू करते हैं। कमेंट्स आप बाद में करिएगा, आप वीडियो को पहले ध्यान से पूरी तरह देखें। लास्ट में वीडियो जब पूरी हो जाए उसके बाद नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपका सारे को कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो के लिंक को ज़रूर शेयर करें। आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, Twitter पर, तीनों पर हमारा अकाउंट है और उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगी, या वहां जाकर DAKSHTA Academy सर्च करेंगे तो आपको हमारा अकाउंट मिल जाएगा। तो शुरू करें। तो साइंस में हम देखेंगे, सबसे पहले हम साइंस में देखें तो ब्रॉडली इसमें तीन चीज़ें हम देखते हैं, बायोलॉजी, chemistry, physics. लेकिन इसमें हम दो चीज़ें और ऐड कर सकते हैं, यानी कि इन्वायरमेंट और साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जिसे हम आज की वीडियो में इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। आज की वीडियो आप पार्ट 1 समझ सकते हैं। अगर आप चाहेंगे कि मैं आपसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी और जो इन्वायरमेंट है उसके भी इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करूं तो आप बाद में नीचे कमेंट में बताइएगा, तो हम वो भी देख लेंगे। लेकिन आज हम जो मेन चीज़ें साइंस में हमारी आती हैं वो बायोलॉजी, chemistry, physics, इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे कि कौन कौन से इनमें इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है वो पढ़ने ज़रूरी है। साइंस में इन तीनों के अलावा मैं मानती हूँ आपका इन्वायरमेंट भी इसी का ही पार्ट है और आपको भी पता इसी का ही पार्ट है, और साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी। उसका हम दूसरी पार्ट 2 में वीडियो उसकी बना लेंगे अगर आप चाहेंगे तो। चलिए शुरू करते हैं बायोलॉजी से। बायोलॉजी अगर सब्जेक्ट देखें तो बायोलॉजी में जो मैक्सिमम अगर साइंस का अगर हम देखें क्वेश्चंस किसी भी एग्जाम में देखें वेटेज, तो अकेली बायोलॉजी से पूरी साइंस का 80% जो 75 to 80% जो क्वेश्चंस होते हैं वो बायोलॉजी से ही आते हैं। और अगर पूरे तीनों को मिलाकर देखें तो अगर मान लीजिए 15 क्वेश्चन आपके बायोलॉजी, chemistry, physics में तीनों में से अगर मिलाकर आए हैं किसी एग्जाम में से, तो उसमें से अकेले 13 क्वेश्चन जो है physics, बायोलॉजी और केमिस्ट्री को मिलाकर होंगे। फिजिक्स के 2 या 3 क्वेश्चंस होंगे जनरल किसी एग्जाम में, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के जनरल जीके का वेटेज के बारे में मैं डिस्कस कर रही हूँ। फिजिक्स के क्वेश्चंस जो हैं इन दोनों की अपेक्षा कम आते हैं। मैं जनरल किसी गवर्नमेंट एग्जाम की बात कर रही हूँ, किसी स्पेसिफिक एग्जाम की बात नहीं कर रही। तो इसलिए हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि पहले हम बायोलॉजी और केमिस्ट्री को है जो है अपना मजबूत करें, और फिजिक्स को भी हमें नहीं छोड़ना है, लेकिन पहले हम इनको इंपॉर्टेंस देंगे। तो बायोलॉजी में पहले हम देखते हैं कि सबसे जो इम्पोर्टेंट है स्टडी ऑफ ब्रांचेस। तो स्टडी ऑफ ब्रांचेस में ये आपका टॉपिक है जिसमें हम देखते हैं कि study of flowers, study of flowers को क्या कहते हैं, आपके जो कीट पतंग है उनकी स्टडी को क्या कहते हैं, स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, इसके अलावा जो पेड़ों की स्टडी ऑफ ट्रीज को हम क्या कहते हैं। तो जितनी भी ब्रांचेस आती है बायोलॉजी में वो सब हम स्टडी ऑफ ब्रांचेस के अंतर्गत पढ़ते हैं। और अगर आप किसी भी एक जनरल एग्जाम को देख लेंगे तो इसमें से एक क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है कि ब्रांचेस क्या है, मतलब मान लीजिए डेंड्रोलॉजी किसे कहते हैं। इसी तरह एपीकल्चर यानी कि जो आपका मधुमक्खी पालन है, बी फार्मिंग से रिलेटेड है। तो ये चीज़ आपको ज़रूर करना है, स्टडी ऑफ ब्रांचेस। एक और चीज़, बायोलॉजी के मैक्सिमम टॉपिक मैं वीडियो बना चुकी हूँ, तो आप चाहें तो चैनल की प्लेलिस्ट में बायोलॉजी के हम फोल्डर है, वहाँ जाकर आप देखेंगे तो सारी आपको बायोलॉजी की वीडियोस मिल जाएंगी, वहाँ जाकर आप वीडियोस देख सकते हैं। तो स्टडी ऑफ ब्रांचेस, इसमें से आपको सबसे पहले स्टडी ऑफ ब्रांचेस करना है, जिसमें आपको देखना है कि डिफरेंट बायोलॉजी की ब्रांचेस कौन सी है। दूसरे नंबर पर आती है डिफरेंट इन्वेंशंस, जो खोज की गई। जैसे कि अगर आपसे पूछा गया कि डीएनए की खोज किसने की, वाटसन एंड क्रिक ने की। डीएनए का जो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है किसने दिया, वाटसन एंड क्रिक ने। इसी तरह अगर आपसे पूछा गया कि जो आपका चेचक का टीका है वो सबसे पहले किसने बनाया, तो इसी तरह के जो क्वेश्चंस हैं, जो डिफरेंट इन्वेंशंस हैं, वो आपसे पूछी जा सकती है। आपसे पूछा जा सकता है कोई भी किसी भी डिजीज से रिलेटेड कि उसकी इन्वेंशन किसने की है, या फिर मतलब किसी भी, अब अगर आप करंट से रिलेटेड इसे जोड़कर देखें तो वैक्सीनेशन अभी जो चल रहा है, वैक्सीनेशन यानी कि जो कोरोना वायरस का जो टीका बनाया गया है वो किस इंस्टीट्यूट्स ने बनाया, किसकी इन्वेंशन थी ये, तो ये सब जो है इसमें आपके आएगी कि डिफरेंट जो खोज है इसमें पूछी जाती है। जैसे कि टिश्यूज़ की खोज किसने की, सेल की खोज किसने की, न्यूक्लियस की खोज किसने की, तो ये सब हमें इसमें पढ़ना है। और ये जब मैं ये टॉपिक बना रही थी तो मुझे उसी टाइम क्लिक किया कि चाहे मैंने सारी बायोलॉजी की वीडियो बनाई हुई है लेकिन ये टॉपिक हमारा छूट गया है।
कि डिफरेंट इन्वेंशंस इन बायोलॉजी। तो ये जो टॉपिक है हम ज़रूर पूरा करेंगे, जल्दी ही इस टॉपिक पर भी आपको वीडियो मिल जाएगी। नेक्स्ट है ह्यूमन बॉडी, मानव शरीर सबसे इंपॉर्टेंट है। मानव शरीर में हम दो चीज़ें पढ़ते हैं, ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम। ऑर्गन यानी कि जो हमारी आँख है, कान है, इनका क्या फंक्शन है। ऑर्गन सिस्टम हमारा श्वसन तंत्र, रेस्पिरेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम जो आपका परिसंचरण तंत्र है उसके अंदर जो आपका हार्ट है, हृदय है, उसका क्या फंक्शन, कैसे वो काम करता है। आपकी किडनीज है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, उससे रिलेटेड फंक्शन। इसके अलावा जो आपका एंडोक्राइन सिस्टम है आपके, जिसमें आपके डिफरेंट हार्मोन्स के बारे में पढ़ते हैं, तो वो सब इसमें हम देखते हैं। वो सब आपको पढ़ना है कि डिफरेंट ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम के बारे में आपको कवर करना है। डिजीजेस आपकी दो तरह की होती है। एक होती है जो आपकी जनरल होती है, लाइफस्टाइल से रिलेटेड, जैसे कि आपकी डायबिटीज़ <coughs> हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, ओबेसिटी, मतलब ये जो डिफरेंट आपकी कार्डियक रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो गई जो आपके लाइफस्टाइल से रिलेटेड है। दूसरी डिजीजेस हैं जो कि ऑर्गेनिज्म से होती है, वायरस से होती है, कोई बैक्टीरिया से होती है, कोई प्रोटोजोआ से होती है, फंजाई से होती है, कवक से होती है। तो ये सब हम पढ़ते हैं इस डिजीजेस में, वो सब आपको कवर करना है। एक बार मैं फिर रिपीट करूंगी सारी वीडियो, घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो चैनल की प्लेलिस्ट में बायोलॉजी फोल्डर में सारी वीडियोस आपको एक एक करके मिल जाएगी। उसके बाद प्लांट्स की बात करें, प्लांट्स और एनिमल्स को हम इकट्ठा लेते हैं। प्लांट्स और एनिमल्स में दोनों में ही आपको देखना है कि जो आपका सेल है उसका क्या स्ट्रक्चर है। प्लांट सेल और एनिमल सेल को आप बिल्कुल कंपेयर करके पढ़ें कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या क्या इनका जो इसमें कोशिकांग या जो सेल ऑर्गेनेली है उनका क्या क्या जो है वो फंक्शन है। तो ये दोनों आपको इन दोनों में साथ साथ पढ़ना है। इसी तरह जो प्लांट टिश्यू है या फिर जो एनिमल टिश्यूज है, एनिमल टिश्यूज कितनी तरह का होता है, ये सब आपको देखना है। उसके बाद जो जंतु जगत या फिर जो पादप जगत है, प्लांट किंगडम, प्लांट्स कितनी तरह के होते हैं, जैसे कि thallophyta, bryophyta, pteridophyta, gymnosperms, angiosperms, मतलब जो उनके फ्लावर्स होते हैं जिन पौधों पर, जिन पर फ्लावर्स नहीं होते, किनके पत्ते नहीं होते। इसी तरह एनिमल्स में कि जो आपके इसमें एनिमल्स में वैसे बहुत बड़ा सिस्टम है एनिमल किंगडम में, लेकिन मेनली आपको जो वर्टिब्रेट्स हैं, स्तनधारी मैमल्स है, रिप्टाइल्स है, बर्ड्स हैं, इनके बारे में आपको पढ़ना है। और ये भी जो मैंने वीडियो बनाई हुई है प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम। इसके अलावा प्लांट के जो आपकी अगर आप देखें तो प्लांट में डिफरेंट जो वो बात हमने पहले ही कर ली, सॉरी, कि प्लांट टिश्यू और एनिमल टिश्यूज भी आपको पढ़ना है। इसके अलावा एक और चीज़ है कि प्लांट्स में पॉलिनेशन कैसे होता है, पॉलिनेशन यानी कि परागण।
किसके द्वारा होता है, जैसे कि अगर वो जो पोलिनेशन वो हवा के द्वारा हो रहा है जिसे हम एनिमोफिली कहते हैं, इंसेक्ट्स के द्वारा होता है, चमगादड़ के द्वारा होता है जिसे हम चिरेप्ट्रोफिली कहते हैं, तो वो सब भी आपको इसमें कवर करना है। और एनिमल्स में आपको देखना है कि जो रिप्रोडक्शन है वो किस तरह का है, रिप्रोडक्शन जो है आपका female reproductive system, animal reproductive system, ये सब आपको देखना है, वो उस पर भी हमने वीडियो बनाई हुई है। तो मेन मेन ब्रॉडली हमने डिस्कस किया कि बायोलॉजी में हमें क्या पढ़ना है। बायोलॉजी के लिए अगर आप कहीं और ना देखें तो आपको अगर चैनल की प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस बायोलॉजी की स्पेसिफिकली बनाई हुई है, आप उन सभी को फॉलो कर ले, आपका सारा सिलेबस कवर हो जाएगा। सिर्फ हमने इन्वेंशंस पर नहीं बनाई, उस पर मैं वीडियो बना दूंगी। उसके बाद है केमिस्ट्री। तो केमिस्ट्री में पहला है एटम, अणु। तो एटम का स्ट्रक्चर्स, एटम का क्या स्ट्रक्चर होता है, किसने एटम का जो स्ट्रक्चर को बनाया, कि रदरफोर्ड स्ट्रक्चर देखना है आपको। इसमें आपको जो प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, न्यूट्रॉन है, उनका क्या फंक्शन है, उनकी प्रॉपर्टीज देखनी है। इसी तरह इसमें जो आइसोटॉप्स होते हैं, आइसोबार होते हैं, वो भी आपको इसके अंतर्गत इन्वॉल्व करना है, जो मोटी मोटी चीज़ें हैं। मेटल और नॉन मेटल्स जो आपके हैं, धातु और अधातु, इसके साथ इसी में आप मेटलॉइड भी इंक्लूड कर सकते हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ है, उनकी क्या जो है रिएक्टिविटी है, वो आपको देखनी है। एसिड, बेसिस एंड सॉल्ट, ये इंपॉर्टेंट है, एटम भी इंपॉर्टेंट है। और एसिड, बेसिस एंड सॉल्ट की क्या प्रॉपर्टीज़ है, इनकी जो रिएक्टिविटी है एक दूसरे से ये कैसे डिफरेंट है, कैसे इनका जो टेस्ट है कैसे डिफरेंट है एक दूसरे को, हम इनको कैसे डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि ये एसिड है कि या बेस है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। उसके बाद ये दोनों आप एक पॉइंट में भी कर सकते हैं अगर चाहें तो। इसमें use and function of organic compounds, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड जैसे आपके वॉशिंग सोडा हो गया, आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस हो गया, जिप्सम हो गया, स्लेक्ड लाइम हो गया, तो इस तरह के जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं उनका क्या फंक्शन है और क्या यूज़ है डेली लाइफ में, वो आपको बताना है। और इसी में अगर आप देखें तो chemical formula of important compounds, जैसे कि जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का ऑर्गेनिक फॉर्मूला क्या है, ये सब आपको पता होना चाहिए। तो इन पर भी जो है वो मैंने वीडियो बनाई हुई है, एसिड बेस एंड सॉल्ट पर भी वीडियो बनाई हुई है, केमिस्ट्री की प्लेलिस्ट में अगर आप देखेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी। तो ये था केमिस्ट्री में। तो मैं यहाँ सिर्फ आपको वो बता रही हूँ सिलेक्टेड चीज़ें जो आपको पढ़नी है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपको बिल्कुल नहीं छोड़नी है। Okay, next physics. Physics में सबसे इंपॉर्टेंट है आपका मोशन टॉपिक, जिसमें आपको न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन देखने हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। उसके बाद ग्रेविटी, जिसमें आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि अगर आपकी लिफ्ट ऊपर जा रही है तो आप पर कितनी ग्रेविटी का फोर्स लगता है, ग्रेविटी का फॉर्मूला पता होना चाहिए। बॉल ऊपर उछालेंगे तो उस पर कितनी ग्रेविटी लग रही है, अगर आप ट्रेन में जा रहे हैं तो इस तरह के जनरल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लाइट जो है इम्पोर्टेंट टॉपिक है फिजिक्स में। इसमें आपको रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट पता होना चाहिए, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पता होना चाहिए, ये रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन में क्या अंतर है, ये सब जो भी लाइट में जो चीज़ें हैं वो आपको पूरा अच्छे से एग्जामिनेशन के लिए पढ़ना है, क्योंकि फिजिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है आपका, लाइट है। क्लियर। तो उसके बाद एनर्जी, हीट, ये सिंपल टॉपिक है, थोड़ा थोड़ा पढ़ना है। उसके बाद सबसे अगर तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पूछें फिजिक्स में तो वो है आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। क्लियर। तो ये है फिजिक्स का इंपॉर्टेंट, जिसमें आपको लाइट जो टॉपिक है बिल्कुल भी छोड़कर नहीं जाना। क्वेश्चंस अगर आएगा तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि लाइट से ही आपका क्वेश्चन पूछा जाए या मोशन जो टॉपिक है उससे क्वेश्चन आपका पूछा जाए। तो ये था हमारा पूरा कि साइंस में जो बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री है उसमें आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन से हैं। अगर आप चाहें तो इस वीडियो को आप पार्ट 1 मान लें, इसका जो हम पार्ट 2 है उसमें हम देखेंगे कि साइंस के जो दूसरे पार्ट हैं, इन्वायरमेंट और क्या रह गया साइंस एंड टेक्नोलॉजी, उसमें हमें क्या क्या पढ़ना है। तो कमेंट करिएगा अगर आपको वीडियो भी अगर चाहिए, आप उनके भी टॉपिक देखना चाहते हैं। वीडियो कैसे लगी प्लीज़ अपने व्यूज़ ज़रूर दीजिएगा। आपको अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझसे पूछ लीजिएगा नीचे कमेंट सेक्शन में वीडियो के बाद, और कोई डाउट हो तो वो भी आप पूछ लीजिएगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लिंक को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, स्टेटस पे, फेसबुक पर ज़रूर शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.